क्या आपको पता है भारत का सबसे यंगेस्ट आईपीएस ऑफिसर कौन है? उनका नाम है सफीन हसन। उनकी एक स्पीच अवेलेबल है यूट्यूब पर, आ, वो आप जरूर ध्यान से सुनना। 44 मिनट पे उस स्पीच को लेके जाना, 44 मिनट की टाइमिंग पर और 44 मिनट से 48 मिनट की टाइमिंग के बीच में, यानी टोटल 4 मिनट आपको सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। मुस्लिम आईपीएस ऑफिसर, वो भी गुजरात का मुस्लिम, जब 2002 के दंगे हुए उनसे क्वेश्चन पूछा गया कि 2000 दंगों के दौरान को लेकर आपके साथ कोई भेदभाव हुआ, तो उनका जवाब था नहीं। मैं ये सब चीजें क्यों कह रहा हूं, इस चीज का मतलब इस सीरीज से क्या लेना देना है जिससे मैं, जिसके बारे में अभी मैं बात करने वाला हूं, उन सब बातों को मैं अभी थोड़ी टाइम में स्पष्ट कर दूंगा। कुछ लोग माइनॉरिटी के नाम के इस कार्ड को एक अपने एक अलग ही प्रोपोगंडा के लिए यूज कर रहे हैं, लोगों के बीच में हेट पैदा करने की वो कोशिश कर रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूं Paatal Lok वेब सीरीज के बारे में, जिसे अमेजॉन प्राइम पर रिलीज किया गया है। इसमें टोटल 9 एपिसोड है और हर एपिसोड करीबन करीबन 42 मिनट का है। इसे डायरेक्ट किया है सुदीप शर्मा ने। इसके अंदर कास्ट है Jaideep Ahlawat, Neeraj Kabi, Abhishek Banerjee, Ishwak Singh और बाकी अन्य कलाकार। अब कहानी की बात करते हैं। एक सो कॉल्ड लिबरल journalist जिसकी हत्या का प्लानिंग की जा रही है, इसके अंदर दिखाया गया है, उसको मारने के लिए, यानी ये प्लानिंग को एग्जीक्यूट करने के लिए एक आदमी को भेजा जाता है जिसका नाम है विशाल त्यागी, जो अपने 3 साथियों के साथ दिल्ली में आता है इस संजीव मेहरा को मारने के लिए। इस 3 साथियों में जो है एक लड़की, लड़की नहीं है वो एक लड़का है, वो लड़की बनने की मतलब ढोंग नहीं, उसका अंदरूनी इच्छा है कि वो लड़की बने, इसलिए वो ट्रांसजेंडर मतलब कि वो अपना जेंडर भी चेंज कराना चाहता है या चाहती है, पता नहीं जो भी है। चीन से है वो, चीन से ही था ना वो, मुझे नहीं पता, चीन से है शायद, वो लास्ट में पता चलता है, वो चीनी चीनी करते हैं उसको। एक है टोप सिंह, एक है कबीर एम। एम का मतलब इस सीरीज में आपको बाद में पता चलने वाला है कबीर एम क्या है। बहुत सारी चीजें हैं इससे रिलेटेड, मुझे बात भी करनी है आप लोगों से। पुलिस को इस प्लानिंग का पता चल जाता है और पुलिस इन चारों को पकड़ लेती है और इसकी इन्वेस्टिगेशन हाथीराम चौधरी के हाथ में जाती है। वो अपने एक कलीग के साथ जो इसका जूनियर है इमरान अंसारी के साथ वो इस इन्वेस्टिगेशन को शुरू करता है और इन इस इन्वेस्टिगेशन के दौरान उसे बहुत सारी चीज़ों का पता चलता है कि संजीव मेहरा को कौन मारना चाहता था, किस लिए मारना चाहता था, या फिर विशाल त्यागी को क्यों दिल्ली भेजा गया था, उनके पीछे मकसद क्या था। बहुत सारी जो चीज़ों का उसका पता चलता है और पुलिस से ही जो डीएसपी है या डीसीपी है वो भी इन्हीं प्लानिंग में शामिल था। बहुत सारी चीज़ों का इसमें पता चलता है। साथ ही साथ इसमें हाथीराम चौधरी की एक फैमिली में जो प्रॉब्लम चल रही है उनके उनको भी दिखाने की इसमें कोशिश की गई है। गाली गलौज का बहुत ज़्यादा यूज़ है इसके अंदर। कुछ जगह कॉमेडी भी है कि हाँ कह सकते हैं कि वो कॉमेडी एक सीरियसपन में कॉमेडी डालने की अच्छी कोशिश की है, हाँ आपको देख के उसे हंसी आएगी। और अगर इनमें एक्टिंग की बात करें तो सभी कलाकारों ने बहुत अच्छे लेवल की या फिर एक उम्दा लेवल की उन्होंने एक्टिंग की है। बाकी इस सीरीज को 5 से 6 एपिसोड में भी खत्म किया जा सकता था, लेकिन बावजूद इसके इसे 9 एपिसोड में पता नहीं क्यों बढ़ा दिया गया, यानी जानबूझ के खींची हुई सीरीज आपको एक जगह ऐसा महसूस होगा। अब कुछ ना भाई वाली बात करते हैं यार। देखो इन जैसी सीरीज या मूवीज का मेरे हिसाब से एक ही मोटिव होता है कि कैसे हेट को पैदा किया जाए, कैसे लोगों में हेट को फैलाया जाए। इस टाइप के जो, इस प्रकार के जो लोग होते हैं, they know how to stop a nation but they do not know how to run a nation. मुस्लिम और हिंदुओं के बीच में बवाल दिखा देना, उनके बीच में दंगे दिखा देना, हिंदुओं के द्वारा मुस्लिम का कत्ल करके दिखाना, हिंदू एक धर्म को, हिंदू धर्म को ऐसे रिप्रेजेंट करना, यानी हिंदू फोबिक बना के उसे रिप्रेजेंट करना, दलित वर्ग इसमें दिखाया जाना, उनका शोषण दिखाना वहां पर, या फिर उससे भी बदतर चीजें इसमें दिखाने की कोशिश करना। तो ये दिखाना कि एक मुस्लिम जो एक पुलिस ऑफिसर है वो एक मुस्लिम अपराधी को इसलिए नहीं पकड़ेगा क्योंकि वो खुद एक मुस्लिम है, ऐसे टोंट मारते हुए पुलिस ऑफिसर ही दिखाना एक पुलिस ऑफिसर पे जो एक मुस्लिम है, यानी इमरान अंसारी के ऊपर ऐसे टोंट या फिर एक ऐसे ताने कसे गए हैं इस मूवी, इस सीरीज में दिखाया गया है। इवन ये सीबीआई तक को भी दिखाया गया है कि सीबीआई जो है वो माइनॉरिटी को लेकर कुछ और ही माइंडसेट रखती है, और ये दिखाना कि मुस्लिम माता पिता अपने बच्चों के नाम अब पूरे नहीं रखते, इसलिए उन्होंने कबीर एम, मैंने जो स्टार्ट थोड़ी देर पहले बात की कबीर एम क्यों एम की हम बात करेंगे, तो कबीर एम इसलिए रखा क्योंकि उसे डर होता है, मुस्लिम माता पिता को डर है कि उसके बच्चे किसी दंगे में मर ना जाएं क्योंकि उनका नाम मुस्लिम है, वो मुस्लिम है, इस चीज से लेकर। और अब शुरुआत की बात करते हैं, जो मैंने शुरुआत में आपसे सफीन हसन की बात करी थी, उन जैसे इंसान से आप कितनी सारी प्रेरणाएं ले सकते हैं, वो कितने एक प्रेरणा का स्रोत हैं बहुत सारे युवाओं के लिए, इवन जिन्हें आईपीएस आईएएस ऑफिसर बनना है, कितना सारा स्ट्रगल उन्होंने फेस किया। तो आप उनकी अगर स्पीच सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि रियलिटी क्या है। इन जैसी वेब सीरीज या इन जैसी मूवीज जो एक मनगढ़ंत कहानी दिखाना, एक ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट करना जो है ही नहीं वास्तव में, प्रॉब्लम अगर नहीं भी है तो उसको क्रिएट करना, ये जो लिबरल लोग हैं इनको बहुत अच्छे से आता है। इन जैसी सीरीज और मूवीज आपके मन में धीरे धीरे हेट को ही पैदा करते हैं, नेगेटिविटी के जो थॉट हैं वो आपके मन में आने लगते हैं। अरे एक बात तो भूल ही गया इन लिबरल्स की, जो ये अपना विक्टिम कार्ड खेलते हैं, जब इनको कुछ कह दे तो अरे अरे वो देखो मुझे पाकिस्तान जाने की नसीहत दे रहे हैं, मुझे वो पाकिस्तान जाने का वो कह रहे हैं, इस देश में फ्रीडम ऑफ स्पीच खत्म हो गई है, इसमें टॉलरेंस नहीं रही इस देश में। तो ऐसी दकियानुसी जो वो अपना विक्टिम कार्ड खेलने की जब वहां कोशिश करते हैं, उनको देख के ही हंसी आती है। अब इन जैसे लोगों की आपको एक कहानी सुनाता हूं। एक न्यूज आती है जिसमें यह कहा जाता है कि एक डॉक्टर ने वो न्यूज दी है कि जो कोरोना वायरस है वो जून के, जब जून का महीना खत्म हो रहा होगा तब तक वो जो कोरोना वायरस है वो अपने पीक लेवल पे पहुंच चुका होगा, यानी कि उसमें जो संक्रमित जो लोग हैं, जो इन्फेक्टेड, जो इस वायरस जो इन्फेक्टेड जो लोग होंगे वो उनकी संख्याएं बहुत ज्यादा हो जाएगी जून के एंड तक। तो ये जो न्यूज आती है तो इसके ऊपर दो टाइप की न्यूज छपती हैं। अब मैं उनका आपको बताता हूं। जो पहले टाइप की जो न्यूज होती है वो ये कहता है कि अब तो गवर्नमेंट ने कुछ किया ही नहीं कि भाई आने वाले टाइम में इतनी सारी जो होने वाली हैं, इतने जो केस बढ़ने वाले हैं, जो एक ये डॉक्टर अपनी रिपोर्ट पेश कर रहे हैं, ये बता रहे हैं कि जून के महीने के एंड तक इतनी सारी, इतने सारे केस बढ़ जाएंगे, यानी गवर्नमेंट कुछ कर ही नहीं रही, गवर्नमेंट के पास कुछ करने को था ही नहीं, क्या गवर्नमेंट हमारे लिए क्या कर रही है, एक ये चीज़ वो छापते हैं। एक दूसरा न्यूज़पेपर ये बोलता है कि भाई कोरोना जो है वो जून के महीने में अपने पीक लेवल पे होगा, यानी बहुत सारे लोग संक्रमित होने वाले हैं, तो कृपया कर अपने सोशल डिस्टेंसिंग का अच्छे से पालन करें, शारीरिक दूरी बनाए रखें, सैनिटाइजर का यूज करें। आप जितनी रियायत बरतेंगे उतना ही आपके लिए और आपके परिवार के लिए ये अच्छा होगा। तो दो प्रकार की न्यूज़ आपको मिलती है, एक जिसमें न्यूज़ आपको पता चलता है कि इसमें एक कितनी नेगेटिविटी दिखाई गई है कि गवर्नमेंट के खिलाफ हेट पैदा करने की उसमें कोशिश की गई है, और एक दूसरी प्रकार की न्यूज़ जिसमें आप लोगों को कहेंगे कि प्रोत्साहित किया जा रहा है कि इस पर अभी तक कोई वैक्सीन नहीं बनी है, तो जाहिर सी बात है तो आपको खुद अपनी सुरक्षा जो है आपको खुद करनी पड़ेगी। और ऐसा ही तो इस जैसी वेब सीरीज कर रही हैं, ये अपना प्रोपोगंडा फैलाने के लिए माइनॉरिटी को एज ए शील्ड यूज करती हैं, रिलीजन को अपना शील्ड बनाती हैं। देखो क्या हो रहा है, इन जैसे लिबरल से आप कभी ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कभी ये देश में ये कहेंगे कि सबको मिलजुल के साथ रहना चाहिए। ये हमेशा सिर्फ और सिर्फ एक पक्ष में या फिर देश में हेट पैदा करने की कोशिश में या फिरात में वो रहते ही रहते हैं। इनसे और कभी किसी चीज़ की प्रोत्साहना या देश में जो किसी की ये करे कि वो देश को आगे बढ़ाना है तो उसकी बुराई करना, या फिर कहें कि एक संस्कृति को आगे बढ़ाना है तो उस चीज़ की वो बुराई करना, तो इनके लिए यही काम है, यही इनकी रोजी रोटी है। तो भाई मैं जो व्यूअर्स हैं जिन तक आवाज़ जा रही है, मुझे नहीं पता कितने लोग ये देख रहे होंगे, अब तक जो ये लोग इतनी वीडियो अब तक देख चुके हैं, तो मुझे नहीं पता यहाँ तक कितने लोग पहुंचे हैं, ज़्यादातर लोग पहले ही बंद कर चुके होते हैं। तो पहुंच रही है तो मैं उनको यही कहूंगा कि यार इन जैसे लोगों की सोच से ना दूर रहो, कोशिश करो कि पढ़ पाओ आप लोग जितना हो सके उतने न्यूज़पेपर। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं अपना उदाहरण दूं तो दो न्यूज़पेपर मैं डेली पढ़ता हूं ताकि मुझे एक डिसएडवांटेज और एक एडवांटेज दोनों चीज़ों का मुझे पता चले, ताकि मैं बैलेंस रख, रख सकूं अपने आप को, एक तरफ बायस ना रहूं, ना तरफ एक तरफ ये रहूं कि मैं गवर्नमेंट से कुछ भी ना पूछूं, या फिर मैं एक तरफ ये ना रहूं कि मैं गवर्नमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा ये कि भाई गवर्नमेंट जो कर रही है वो सही कर रही है, कुछ चीज़ें जो गलत हैं वो गलत हैं, जो सही है वो सही है, तो उन चीज़ों को प्रोत्साहन करना भी बहुत ज़रूरी है। सवाल पूछना हर एक का अधिकार है, वो सवाल पूछने भी चाहिए, यही तो डेमोक्रेसी है। लेकिन डेमोक्रेसी के नाम पे एक तरह का प्रोपागेंडा चलाना, लोगों के बीच में हेट पैदा करना, ये कतई भी बर्दाश्त से बाहर होता है यार। तो इन जैसे लोगों की सोच से दूर रहो। ये जो सीरीज है, मूवीज हैं, इनका एक ही मोटिव है, इनकी एक ही आइडियोलॉजी है, बिना आइडियोलॉजी के चलते नहीं है। ओसामा बिन लादेन आप जानते हो, तो ओसामा बिन लादेन जो आतंकवादी बनाता है उसकी भी एक आइडियोलॉजी लेकर वो आतंकवादी बनाते हैं। तो इन जैसी सीरीज भी अपनी एक आइडियोलॉजी लेकर लोगों के बीच, लोगों के मन में हेट पैदा करके लोगों को गवर्नमेंट के खिलाफ खड़ा करती है, देश के खिलाफ खड़ा करने की वो कोशिश करती है, एक धर्म के प्रति वो खड़ा करने की कोशिश करती है। तो इस चीज़ को ज़रूर समझो यार, केवल अंधे होकर ही इस चीज़ को मत, मतलब दिमाग से अंधे होकर मत देखना इस सीरीज को। सोचो कि बहुत अच्छी सीरीज है, इसमें गाली गलौज बहुत भयंकर दिया गया है, डायलॉग बहुत मस्त है। जो एक चीज़ मोटिव जो इसके पीछे छुपा होता है ना, कहीं ना कहीं आपके मन में वो जहर घोलने की कोशिश करते ही करते हैं।
वो ज़्यादा हो गया लगता है इस वीडियो में, बस मैं इतना बोलना नहीं चाहता था, लेकिन क्या करूँ, अंदर ही अंदर यार बहुत गुस्सा भी आ रहा है, मेरा मन तो बहुत कर रहा है गाली देने का, लेकिन क्या करूँ यार, खैर छोड़ो, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, मैंने भी अपनी इस फ्रीडम ऑफ स्पीच का थोड़ा बहुत यूज़ किया है। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।